आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ संदी but not necessary in the same order कॉर्सन में हमें total 7 persons की वन है अटेंड करते हैं को seminar डिख लेते हैं days and person date start है यां से Monday से and end हो रहे हैं Sunday के Monday, Tuesday, Wednesday Thursday, Friday Saturday and Sunday अब हम arrangement देखी हमें given है K has to attend the seminar on Wednesday K attend कर रहा है seminar Wednesday Only one person has to attend the seminar between K and P K and P के between only one person होगा पर लिख लेते हैं K attend कर रहाँ Wednesday K and P के between only one person होगा अब वर्ड में देखें तो one person का हो सकता है यहां पे होगा one person का gap है P यहां पे हो सकता है Same ऐसे downward में P यहां पे हो सकता है one person का gap का बीच में दो कीस कीस में बनेगे यहां पे जे "... अटेंड था सेमिनार इमेजिटली आफर P इसका मतल़ है जे अटेंड कराइगगा सेमिनार P पे बाद ही बहुत हम देखें पी अटेंड करता मंदे गुरू जे कप करेगा ट्यूस्टे को, सेम ऐसे ही यहां पी पी अटेंड करता है फ्राइडे को तो यहां सेटर्डे को करेगा जे, जे के यहां तो केस बन गए है, यहां पी यहां पी यहां पी यहां पी यहां पी आपी अटेंड करेंगे ल के बाद सेमिनार की, अब हमें ल की पोजीशन पता नहीं है यहां पी, आगे देखते हैं, यहां पी यहां पर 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 यहां कि परसेंट का होगा कि यहां पर नहीं यहां पर नहीं यहां पर ऑफित पर देते हैं है अब हमारे पास यहां पर बस एक ही परसेंट का प्लेसर में गए और को है O यहाँ पर हम देख भी लेते है O has to attend a seminar immediately after M O seminar attend करेगा immediately after M यहाँ पर हम ऐसा कर सकते थे कि यहाँ पर L हो जाता यहाँ पर M हो जाता हमें एक portion में given था कि जेसे पहले जितनी person होगे उतनी person होगे L के बाद अगर L यहाँ पर होता तो हैं लोगे दो नहीं होंगे, टीन होंगे, क्योंकि L से हमने अटेंड कर रहा है, थरस्टे को, तो 3 परसन हो जाएंगे यहां पर, से मैंसे अगर यहां पर J का देखें, तो उसके पहले बस एक ही परसन है, यह तो पोसिबल हो नहीं सकता, कंडीशन का गोडिंग, इसलिए हमने M को L से पह परसन है, that is N, जो संडे को अटेंड करेगा सेमिनार, अब हम कोशन देखें, if all the person are made to attend the seminar in alphabetical order, from Monday to Sunday, then the day of attending the seminar of how many person will remain unchanged, यहां पर हमें alphabet में इनने अरेंज करना है, और कितने परसन जो अंचेंज होंगे, मतलब कोई चीज नहीं आएगा, वो वो सी दिन seminar अटेंड करेंगे, जिस दिन वो पहले कर रहे थे, यहां पर हम alphabet में arrange कर लेते हैं, 7 persons हमें given है, J, K, L, M, N, O, P, यहां पर हम देखें, चेंज किस किस में आ रहा है, और किस में नहीं आ रहा है, यहां पर चेंज नहीं आ रहा है, M में, और बाकि सब चेंज हो गए है, हम अकेला यह जो seminar attend करेग सब्सक्राइब, आपको answer देखे हम, option में, option C is correct, 1, thank you.